साबधानी हटी की दूर घटना घटी यहां दोस्तों यही हुआ इस वीडियो में दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से अन तक देखिएगा नहीं तो एक बहुत बड़ा आप सौट जो है मिस कर दिजिएगा क्यूंकि देखिए यहां पर एक ट्रैक होता है और उसमें पह सिर्वादी आत्मापए काफी आदमी लगा हुआ है भाई का लेकर यहां फोर या पीजिने गजा अंबक है है पर उतना देह में जो है काफी कुछ जाल जाता है और उसके बाद जो है गाड़ी को बुझाए जाता है फिलाल तो अभी कॉल कर दिया गया है फायर जैन्सी को अभी तलक आया नहीं है और यहां पर काफी अदमी जो है आग बुझाने का कोशिश में लगा हुआ है पर आग बुजने का नाम ले रहा है क्योंकि आफी बढ़कर आग लग गवाई लग गया है और क्योंकि इसके अंदर में जो है शीटेव इंटेस अलस्तिक वह सब के बजय से और ज्यादा यहां पर आग लंगने के चांस हो ज ज्यादा होती है और मैं ही जो का मतलब जो है आग लगा हुआ देखिए यहां पर किस तरह लग रहा है कि मतलब कुछ भी रहा है उपर से और हाथी जदा है खतलनाक लग लग दिया है देखिए धीरे जो है एक दम बढ़ता जाएगा और यह बूजिने का नाम जो नहीं दे रहा है और आदमी साम इसको बु इसको बुजाने का ले चकर में पहली इसमें कापी ज़्यादा समान इस गारे मेरा ताइद में मैं पारच शाव रहताए जो की उसको गर्म होने। गारे में वह भलास्त हो सकता है और उससे दिक्कति सब्सक्थूल यहां का आदमी सब पीछे आध्या पहुझाने का मगर नहीं बुझ पया क्योंकि आग काफी ज्यादा है इसके ने के बाद भी काफी ज्यादा समान जो भूझ जाता है कर दोस्तों तो आप साब दानी से थोड़े काम करें ठीक है क्योंकि जरा सबीन नजर आपका इधर उदर होगा तो कुछ बड़ा हाथसा हो सकता है और वही सीन हुआ यहां पर देखे किस तरह कैसे दंपूरा दुवां दुवां ट्रेकी नहीं दिखने लगा इतना यहां पर निया है एखान यह बहुत हो घया है कि फैर कर टोट भड़ा हमसेगों चाम पांच भाव तो कुछ गदंड काम नहीं बना क्योंकि बहुत है मैंना शांग सब्सक्राथस है उसके बात पानी मारने के बाद जो आ यहां पर आग बंद होएं और फिर से लिवीर में जो है में ज़न के खौक हो गया है The top लेका इंजन का जो पलास्ट का सब्धूने करें गा कुछ भी नår होँ यह तो पूरा यह ज़न के खतम हो गया है तो रश dip अगर आप हैं इस चैंटल पर नहीं है तो channel के सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें दियू को को ज्यादा से ज्यादा सेरे करें तो रोस्तों देखिए यहां पर पूरी त्रेकर से जो आक बंद हो गया है पानी मारके इसको बंद किया गया है और मिलते हैं दोस्तों फिर नैस्टे वीडियो में